भारतीय रेल एवं मेट्रो रेल से संबंधित किसी भी वीडियो को आप सबसे पहले देखने के लिए Railway life ALP channel को सब्सक्राइब करें। दोस्त, आज का वीडियो है eye vision and Indian railway and metro railway. तो कई जगह क्या प्रॉब्लम आता है कि लोग पूछते हैं कि ALP के लिए कौन सी मेडिकल होगी, टेक्नीशियन के लिए क्या होगा, DMRC में कंट्रोलर के लिए क्या होगा, CRA का मेडिकल क्या होगा, लखनऊ मेट्रो में क्या होगा या और कोई मेट्रो में। तो इस समस्या को समाधान के लिए मैंने eye vision test को ये कंपाइल चार्ट बनाया है, जिसमें आपको बताने वाला हूं कि कौन सी पोस्ट और कौन सी पोस्ट के लिए कौन सी medical standard जनरली लगता है। 99 केसों में हो सकता है किसी नोटिफिकेशन में चेंज हो जाए। तो यहाँ सबसे पहले हम बात करने वाले हैं A1 standard का, जो medical standard का सबसे हाईएस्ट लेवल होता है, उसमें A1 आई साइट क्या होता है। तो पहले तो A1 हो गया, उसके बाद रेलवे में कौन कौन से पोस्ट के लिए A1 apply होता है। ALP, assistant loco pilot, ASM, assistant station master and motorman, ये तीन पोस्टों के लिए A1 standard लागू होता है। और मेट्रो रेलवे, खास करके दिल्ली मेट्रो रेलवे में जो A1 standard follow होता है वो junior engineer, station controller cum train operator and CRA के लिए। लेकिन जूनियर इंजीनियर सभी बोर्डों में लागू नहीं होता, कई जगह A3 भी लागू होता है। तो मैं यहाँ DMRC में लागू होता है, इसलिए मैं आपको A1 यहाँ शामिल कर रहा हूँ। तो चलिए A1 में डिस्टेंस विजन क्या होता है। तो डिस्टेंस विजन इसमें आपका होता है 6/6 होता है डिस्टेंस विजन, और नियर बाई विजन जो होता है 0.6 0.6। और ग्लास, कई लोग का क्वेश्चन आता है कि इसमें पावर का अलाउ है या नहीं अलाउ है, तो मैं आपको यहाँ बताना चाहूंगा कि A1 standard में कोई पावर अलाउ नहीं है, मतलब आपको चश्मा लगाने का इजाजत यहाँ नहीं देता है कि अगर चश्मे के कारण आपकी पावर होती है तो उसे आप यूज नहीं कर सकते हैं। medical standard है आपका A3, जिससे रेलवे में तो जनरली टेक्निकल में कोई पोस्ट नहीं होता। मेट्रो रेलवे में इसमें लखनऊ मेट्रो वगैरह में जो पोस्ट होती है, electrical JE, JE electrical, JE electronics and JE civil, इसके लिए A3 medical को यूज किया जाता है। तो इसमें डिस्टेंस विजन क्या होता है, A3 में आपका 6/9 होता है और इसमें ग्लास से अलाउ है और नियर विजन 0.6 होता है। तो आपका ग्लास की पावर जो कहा जाता है, ग्लास की पावर 2D से ज्यादा नहीं होना चाहिए, 2 डायोप्टर से ज्यादा अलाउ नहीं है। तो ये 3 मेडिकल का। थर्ड medical standard है आपका B1। तो B1 में जितने भी रेलवे में होते हैं वर्कशॉप छोड़ के मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ वर्कशॉप में जो ड्यूटी होती है उनकी medical standard अलग होता है। तो यहाँ टेक्नीशियन ग्रेड 3 की बात कर रहा हूँ और निम्नलिखित ट्रेडों से इनमें आपका B1 medical लिया जाता है। पहले blacksmith, bridge, carpenter, C&W, diesel and diesel electrical and mechanical के लिए, इलेक्ट्रिकल TRD, TRS और EMU के लिए, fitter, welder, turner, signal and telecom ETC। मतलब इसमें बहुत सारे पोस्ट है जो टेक्नीशियन ग्रेड 3 के B1 में आते हैं। उसके बाद metro रेलवे में बात करेंगे यहाँ पे तो maintainer, electrical, electronics, fitter and refrigerant and air conditioning का जो पोस्ट होता है मेंटेनर ITI holder के लिए, वो सारा का स्टैंडर्ड B1 होता है। इसमें विजन की बात करेंगे आप B1 में तो 6/9 अब्लिक 6/12, मतलब दोनों अलाउ है, विथ ग्लास और विथआउट ग्लास। और नियर विजन की बात करेंगे तो 0.6 बाई 0.6 यह तो फिक्स रहता है सभी के लिए। और इसमें लेंस की पावर आपका B1 में जाएंगे तो ये 4D आ जाएगा आपको, 4D तक इसमें लेंस की पावर अलाउ है। आपका B2 के लिए medical standard B2 है, तो ये भी B1 से मिलता जुलता है, लेकिन यहाँ पे एक चीज मैंने नोटिस किया है कि इसमें थोड़ा सा एक कलर ब्लाइंडनेस, जो कलर विजन होता है और नाइट विजन होता है, इस टेस्ट में नहीं कंडक्ट किया जाता है, यही इतना डिफरेंस है। फिर भी अभी इसमें जो पोस्ट आते हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। रेलवे में टेक्नीशियन ग्रेड 3 जो आते हैं, इनका पोस्ट का नाम है armature coil winding, crane driver, book binding, electrical oblique power, train lightning और मशीनिस्ट, इस टाइप के जो पोस्ट है उनके लिए ये कंडक्ट किया जाता है। metro रेलवे में बात करेंगे तो इसमें असिस्टेंट प्रोग्रामर का जो जॉब होता है उसके लिए ये B2 standard medical conduct किया जाता है। इसमें विजन की बात करेंगे तो आपका 6/9 डैश 6/12 होता है विथ और विथआउट ग्लास, और नियर विजन 0.6 सभी के लिए होता है, तो यहाँ भी उसके लिए है। और लेंस की पावर के लिए आपका 4D allow है। लेकिन ध्यान देने की बात है कि इसमें नाइट विजन और कलर विजन की बात नहीं करता रेलवे, कि इसमें कलर विजन और नाइट विजन का टेस्ट नहीं लिया जाएगा। फाइनल और फिफ्थ जो हमारा medical standard है वो C1 है। तो C1 के बारे में आप जान लेते हैं कौन कौन सा पोस्ट रेलवे में कंडक्ट होता है। तो टेक्नीशियन ग्रेड 3 में ही जो पोस्ट होते हैं वो जिनका ड्यूटी वर्कशॉप में होता है, जनरली वर्कशॉप या कहीं यार्ड में होता है, उनके लिए है। इसमें ब्लैक स्मिथ होता है, इलेक्ट्रिकल होता है, ट्रेन लाइटिंग होता है। ट्रेन लाइटिंग मीन्स वर्कशॉप में केवल lighting, fitter workshop lighting, turner workshop and painter, इसी तरह के और सारे कोई पोस्ट होते हैं उनके लिए ये स्टैंडर्ड C1 होता है। और metro railway की बात करेंगे तो यहाँ लीगल असिस्टेंट की होती है, लाइब्रेरियन की होती है, ऑफिस असिस्टेंट की होती है, अकाउंट असिस्टेंट के लिए ये होती है, पब्लिक रिलेशन असिस्टेंट वगैरह इस टाइप के जो पोस्ट होते हैं उनके लिए medical standard C1 लागू होता है। तो इसमें C1 में हम जान लेते हैं कि विजन क्या होता है। डिस्टेंस विजन की बात करेंगे पहले तो 6/12 और 6/18 विथ और विदाउट ग्लास, ये maximum vision है जो 6/18 होता है रेलवे में, वो इसमें अलाउ किया जाता है। और नियर विजन 0.6 जो होता है वो सबके लिए एप्लीकेबल है, तो यहाँ भी एप्लीकेबल है। और इसमें पावर का जो लेंस की पावर की बात होती है तो यहाँ लेंस की पावर रेलवे medical standard में कहीं नहीं बताता कि इसमें लेंस की पावर क्या होगी। तो विथ ग्लास और विदाउट ग्लास का रहा है उसके हिसाब से आपको एडजस्ट कर लेना चाहिए। अगर 6/18 है तो एप्लीकेबल होगा। तो उम्मीद है कि आपने ये सारी क्वेरी मैंने लोगों की आ रही थी वो पूरी हो गई होगी। तो अगर अच्छा लगा तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक बटन करते से हमारे चैनल का प्रोत्साहन बढ़ती है। और चैनल पे पहली बार आप विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.